प्रथम तहलका न्यूज अब किसान नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने लोगों से इकठे होने की अपील की है और उन्होंने कहा है कि ज्यादा से ज्यादा संचा में जो है लोग चंडी मंद्र टोल प्लाजा पर पहुंचे और इकठे हो जाएं आपको बता दे कि किसान नेता गुर्णाम सिंग चड गहराव किसानों द्वारा किया जा रहा था और इस कड़ी में पंचकुला में भी किसान विधायक ज्यांचंग गुपता के निवास का गहराव करने जा रहे थे लेकिन इस बीच पुलिस ने रास्ते पर ही उन्हें रोक लिया और इस दोरान किसानों पर लाठी चार्च किया गया जिसके बार अब खिसान नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने एक वीडियो जारी किया है और लोगों से अपील करते हुए कहा है कि जादा से जादा संक्रा म किसान नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि जादा से जादा संक्या में लोग ही कठे होकर चंडी मंदिर तोर प्लाजा पहुंसे आपको बता दे कि पंच खुला में किसानों पर हुए लाटी चार्ज को लेकर अब किसान नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने लोगों से इकठे होने की अपील की है और उन्होंने कहा है कि जादा से जादा संक्या में जो है लोग चंडी मंदिर तोर प्लाजा पर पहुंचे और इकठे हो जाएं आपको बता दे कि किसान नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने एक वीडियो जारी कर लोगों से ये अपील की है आपको बता दी कि संयुक्त किसान मोर्चा के अवाहन पर आज प्रदेश भर में विधायकों और मंत्रियों के घर का गहराओ किसानों द्वारा किया जा रहा था और इस कड़ी में पंचकुल विधायक ज्यांचंग गुपता के निवास का गहराओ करने जा रहे थे लेकिन इस बीच पुलिस ने रास्ते पर ही उन्हें रोक लिया और इस दोरान किसानों पर लाठी चार्च किया गया अब किसान नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने एक वीडियो चारी किया है और ल लोगों से अपील करते हुए क्या कुछ कहा है साथियो नमस्कार साथियो आज पंचकुला में काफी लाठी चार्ज कर दिया गया है काफी लोगों को चोटे आई हैं और काफी लोगों को गिरिफतार कर लिया गया है दो तिन जरह से गिरिफतार किया है तो मैं भी वहाँ प सब्सक्राइन के पहुंच nurturing सभी का बहुत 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 दो